नमस्कार सभी साथियों को, मैं Screenfixer से राज एक बार आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, आज आपको madam Note 10 plus, Samsung Note 10 plus है, ये डिस्प्ले glass broken है। तो दोस्तों, इसका आज आपको glass chnage करके दिखाने वाली हैं। तो दोस्तों, vedio आप एंड तक ज़रूर देखें। vedio आप एंड तक देखेंगे तभी आपको पता लगेगा कि आप किस तरीके से broken glass note 10 plus का आप कैसे चेंज कर सकते हैं। और अगर आप vedio पहली बार देख रहे हैं हमारी और पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि दोस्तों डेली आपके लिए ऐसी नॉलेजेबल वीडियोस मैं लेकर आते रहता हूं। तो देख सकते हैं आप, डिस्प्ले आपको चेक करा रहे हैं, डिस्प्ले प्रॉपर है, ओनली इसका ऊपर का जो glass है वो क्रैक है। तो इसका जो glass है वो हम चेंज करेंगे। तो डिस्प्ले आपको चेक कराया, डिस्प्ले प्रॉपर working है और खाली इसका ऊपर का glass क्रैक है। तो दोस्तों, एज glass chnage करना बहुत ही आसान है। एज glass chnage करना कोई मुश्किल काम नहीं है। आप दोस्तों देख भी पा रहे हैं, जब लेडीज़ कर सकती हैं तो मैं उन सभी भाइयों से कहना चाहता हूं जो एज glass करने में हिचकिचाते हैं, एज डिस्प्ले छूने में डरते हैं, glass chnage करने की तो दूर की बात है। तो दोस्तों बहुत ही आसान है एज glass chnage करना और बहुत आसान हमने बना दिया है। तो आप vedio में भी देखते हैं कितना आसानी से आप बगैर किसी फ्रीज़र के, बगैर किसी मोल्ड के, बगैर किसी स्पेशल मशीन के आप glass chnage कर सकते हैं किसी भी एज फ़ोन का। और दोस्तों हमारे पास अगर आप ट्रेनिंग के लिए आना चाहते हैं तो ट्रेनिंग भी हम आपको देंगे, आप ट्रेनिंग भी ले सकते हैं हमारे यहाँ से। आपको edge glass, iPhone X two, thirteen pro max, iWatch, iPad, इन सब की ट्रेनिंग चाहिए तो ट्रेनिंग भी अवेलेबल है हमारे पास। अगर आप फ्लैट डिस्प्ले करते हैं तो मात्र तीन से चार दिन में आप एज, आईफोन, आई वॉच ये बना सकते हैं। इसकी ट्रेनिंग भी अवेलेबल है। जो नेक्स्ट बैच है वो हमारा एक जुलाई से स्टार्ट होने जा रहा है, तो आप अपनी बुकिंग भी करा सकते हैं। अगर आपको डिटेल चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में मैंने अपना नंबर दे रखा है, तो आप मुझे कॉल करके पूरी डिटेल ले सकते हैं और आप अपनी बुकिंग करा सकते हैं। दोस्तों, एज कोई बड़ी बात नहीं है, कोई बड़ी बात नहीं है, आप एज की ट्रेनिंग ले सकते हैं। वैसे दोस्तों, कई हमारे भाई तो हमारी वीडियोस देखकर ही एज बना रहे हैं, तो मैं आप सभी से ये कहना चाहता हूँ कि दोस्तों काफ़ी मेहनत करते हैं आपके लिए, तो वीडियो को दोस्तों लाइक तो आप ज़रूर कर दिया करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी किया करें। तो आप देख सकते हैं किस तरीके से glass सेपरेट किया। अब ग्लू क्लीन कर रहे हैं। ग्लू क्लीन के बाद दोस्तों डिस्प्ले कैसे आपने फ्रेम से बाहर निकालनी है, वो सारे हर चीज़ आपको दिखाते हैं हम, हर चीज़ आपको दिखाते हैं। मैं आपको बताता भी हूँ कैसे आपने काम करना है। आप देखिए दोस्तों, डिस्प्ले क्लीन कैसे करनी है। दोस्तों कोई आपको एक्स्ट्रा लिक्विड नहीं चाहिए, कोई आपको स्पेशल लिक्विड नहीं चाहिए। दोस्तों देखिए, नॉर्मल पेट्रोल है, नॉर्मल पेट्रोल, नॉर्मल सी नॉर्मल चीज़ों से आपको एज बनाना मैं आपको बताता हूँ। और दोस्तों हमारे बहुत सारे भाई व्हाट्स व्हाट्सएप पे मुझे दिखाते हैं, सर आपकी वीडियो देखकर हमने ये वाला फ़ोन बनाया है। तो दोस्तों बहुत खुशी होती है कि हम कुछ ना कुछ किसी की मदद कर पा रहे हैं। बहुत ही अच्छा लगता है, मन को बहुत अच्छा लगता है कि कुछ कुछ ना कुछ हम अच्छा काम कर पा रहे हैं। अब देखिए डिस्प्ले को फ्रेम से कैसे बाहर निकालना है। दोस्तों कोई मुश्किल काम नहीं है, बहुत ही आसान काम है, कोई मुश्किल काम नहीं है। दोस्तों आप सभी का इतना सपोर्ट हमें मिला है। हमारे पास केरला से एक लेडीज़ आई हैं ट्रेनिंग के लिए, वो भी हमसे ट्रेनिंग ले रही हैं। तो दोस्तों आप सभी का इतना सपोर्ट मिला है तभी ये मुमकिन हो पाया है, नहीं तो ये मुमकिन नहीं था। आप सभी का मैं बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ, बहुत बहुत आपका शुक्रिया अदा करता हूँ, आप सभी का थैंकफुल हूँ मैं।
आप सभी की वजह से ही ये सारी चीज़ें हो पाई हैं, तो आप सभी का मैं बहुत बहुत शुक्रगुज़ार हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आप आगे भी ऐसे ही सपोर्ट करते रहेंगे और मैं आपके लिए ऐसे ही मेहनत करता रहूँगा। तो vedio को दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा लाइक किया करें, vedio को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया करें और CHANNEL को जिन भाइयों ने सब्सक्राइब नहीं किया है उन भाइयों से मेरी गुजारिश है कि CHANNEL को सब्सक्राइब तो करें। vedio आप देखते हैं लेकिन आप CHANNEL को सब्सक्राइब नहीं करते, तो ज़्यादा से ज़्यादा CHANNEL को सब्सक्राइब करें। तो आप देख सकते हैं डिस्प्ले हमने कैसे बाहर निकालनी है, फ्रेम से डिस्प्ले कैसे हमने बाहर निकालनी है। आप देख सकते हैं किस तरीके से डिस्प्ले को बाहर निकाल रहे हैं। लिक्विड हमने यूज़ करना है और जो हमारी हार्ड पन्नी होती है, जो वेस्ट पेपर होता है ओसीए का, उससे हमने डिस्प्ले को बाहर निकालना है। आप देख सकते हैं दोस्तों, हीटिंग भी इसमें रखनी पड़ती है और आपको लिक्विड भी डालना पड़ता है और जो हमारी हार्ड पन्नी है उससे हमने जो डिस्प्ले के नीचे ग्लू है वो हमें काटना पड़ता है। तो वो आप, आप, आप अपनी जो ओसीए का जो वेस्ट पेपर होता है उससे आप हार्ड पन्नी से ग्लू कटिंग कर सकते हैं। आप जैसा कि vedio में भी देख पा रहे होंगे। देखिए जो डिस्प्ले का नीचे का ग्लू है वो ऑलमोस्ट कटिंग हो चुका है। अब डिस्प्ले आपको फ्रेम से बाहर निकाल कर दिखाएंगे और उसके बाद दोस्तों glass लगाएंगे। glass कैसे लगाना है, कैसे अलाइनमेंट करनी है वो भी आप देख लेना दोस्तों। जो डिस्प्ले, जिस डिस्प्ले में होल होता है, कैमरा होल होता है, उसको आपको बहुत ही आसान है अलाइन करना। कैमरा होल टू होल, कैमरे का जो होल है वो आपने glass में लगाना है और glass का जो कैमरा होल है वो मैच करना है। वो आप मैच कर लेंगे तो आपकी डिस्प्ले ऑटोमेटिकली अलाइन हो जाएगी, प्रॉपर अलाइन हो जाएगी। आपको अलाइनमेंट करने में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी।
आप देख सकते हैं दोस्तों किस तरीके से काम करना होता है, पूरा इस vedio में आपको मैंने दिखाया है। आप किस तरीके से किसी भी एज note10plus नहीं, किसी भी एज डिस्प्ले का आप glass इस तरीके से चेंज कर सकते हैं, चाहे वो कोई भी डिस्प्ले एज डिस्प्ले हो, कर्व डिस्प्ले हो, किसी भी डिस्प्ले का आप बड़े आसानी से glass change कर सकते हैं। आप देख सकते हैं दोस्तों डिस्प्ले हमारी प्रॉपर क्लीन हो चुकी है। फ्रेम से हमने डिस्प्ले को बाहर निकाल लिया है, प्रॉपर क्लीन कर लिया है और अब हम इसमें glass लगाएंगे। और दोस्तो OCA वाला glass ही यूज़ करें। अब ज़-, अ, ज़्यादातर glass OCA वाले हैं और OCA वाला glass यूज़ करने से दोस्तों आपकी अच्छी क्वालिटी आती है, क्वालिटी भी आपकी काफ़ी अच्छी आती है। तो आप OCA वाला glass यूज़ करें। आप फिनिशिंग भी दिखा देखना कि डिस्प्ले की कैसी फिनिशिंग आई है। तो फिनिशिंग मेन है, मेन आप कैसे फिनिशिंग के साथ काम कर सकते हैं, तो फिनिशिंग भी आप देखना। तो कमेंट में मुझे ज़रूर बताना कि आपको डिस्प्ले की फिनिशिंग कैसी लगी है, कैसी नहीं लगी है। आप मुझे थोड़ा कमेंट में ज़रूर बताया करें, आपके कमेंट्स का मुझे बहुत बेसब्री से इंतज़ार रहता है। तो दोस्तों आपको मैं एक बार फिर बता दूं कि अगर आपने ट्रेनिंग लेनी है, अगर आप फ्लैट डिस्प्ले करते हैं और एज की ट्रेनिंग लेनी है आपको, कर्व डिस्प्ले की ट्रेनिंग लेना चाहते हैं, तो आप हमारे पास आ सकते हैं। जो हमारा नेक्स्ट बैच है वो 1 जुलाई से स्टार्ट होगा, तो आप अपनी एडवांस में बुकिंग ज़रूर करा लें। दोस्तों लिमिटेड सीट्स होती हैं अपने पास, लिमिटेड सीट्स हैं, तो इसलिए मैं आपसे कहता हूं कि आप बुकिंग ज़रूर करा लिया करें। बुकिंग आप एडवांस करा लेंगे तो मैं आपकी सीट पक्की करता हूं, तो आप बुकिंग ज़रूर करा लिया करें। आप डिटेल लेने के लिए आप मुझे व्हाट्सएप भी कर सकते हैं, आप मुझे मैसेज कर दें, व्हाट्सएप कर दें, आप मुझे कॉल भी कर सकते हैं। दोस्तों कॉल ज़्यादातर मैडम उठाती हैं, रु-, रितु मैडम उठाती हैं कॉल्स, क्योंकि दोस्तों स्टूडेंट्स को भी देखना पड़ता है, तो ज़्यादातर कॉल्स मेरी वाइफ रितु उठाती हैं। तो आप उनसे सारी डिटेल ले सकते हैं। दोस्तों मेरे कई भाई सोचते हैं कि मैं लेडीज़ हैं, लेकिन दोस्तों हर चीज़ की नॉलेज है इन्हें, इन्हें हर चीज़ की नॉलेज है। तो आप कोई भी क्वेश्चन आप इनसे पूछ सकते हैं तो ये पूरा आपको जवाब दे देंगी। आप कोई भी किसी भी तरीके का, किसी भी glass से रिलेटेड, डिस्प्ले से रिलेटेड आपका कोई भी दिक्कत है, कोई भी फॉल्ट भी है तो आ, आपको रितु मैडम हर चीज़ का जवाब दे देंगी। तो आप कोई भी क्वेश्चन हो तो आप पूछ सकते हैं। अब देखिए दोस्तों, डिस्प्ले पूरी रेडी हो चुकी है। बबल से हमने डिस्प्ले को निकाल लिया है और आप देख सकते हैं डिस्प्ले कैसी रेडी हुई है, कैसी नहीं हुई है, ये आपने मुझे कमेंट में ज़रूर बताना है। मैं आपके कमेंट्स का इंतज़ार करूँगा। तो आप डिस्प्ले की जो फिनिशिंग है वो आप ज़रूर बताना मुझे, क्योंकि दोस्तों बहुत सारे भाइयों के कमेंट आते हैं, बहुत सारे भाइयों के मैसेज आते हैं, व्हाट्सएप आते हैं कि हमारे कॉर्नर पर बबल्स आ रहे हैं। तो दोस्तों बबल्स नहीं आएंगे, आप इस तरीके से काम करेंगे तो कोई भी आपका एक भी बबल नहीं आएगा। जैसा आप देखेंगे डिस्प्ले आपको मैं अभी दिखाता हूँ, एक भी बबल नहीं आता है, कोई बबल नहीं आता है। आपने बस इस तरीके से काम करना है, जैसा आपने vedio में देखा। आप देख सकते हैं डिस्प्ले बिल्कुल फ्रेश है, कोई भी बबल नहीं है, कहीं पर भी आपको बबल नहीं नज़र आएगा, एक भी बबल नहीं होगा। आप देख सकते हैं दोस्तों, बिल्कुल प्रॉपर फिनिशिंग वाली डिस्प्ले रेडी हुई है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही है, मैं मिलता हूं आपसे किसी नेक्स्ट vedio में, तब तक के लिए thank you.